इंदौर में लगतार चोरी की घटनाएं सामने आ रही है शादी सम्हारों के इस सीजन में जहां परिवार शादियों में लगा हुआ है तो वहीं चोर उन सूने घरों की रेकी कर घटनाओं को अंजाम दे रहे हैं ऐसी ही एक घटना सामने आई है परिवार अपने परीजनों के घर हरदा में शादी में भग लेने पिछले दो दिनों से गया हुआ था उस भी चोरों ने घर को निशाना बनाते हुई डुब्लिकेट चावी से घर के अंदर अलमारियों के लोग को तोड़ कर पांच लाग से अधिक के जेवरात और हजारो रुपे नगदी पर हास साफ कर फरार हो गए घटना के बाद आरोपी के पीछे पुलिस लगी पुलिस आसपास लगे फुटेजों के आधार पर चोरी करने वाले बदमाशों की तलाश में लगातार जुड़ गई लसूडिया थाना शेतर में लगातार चोरी की वारदाते सामने आ रही है पिछले दिनों जहां अपकारी अधिकारी के सूने घर को चोरो ने निशाना बनाया था तो अब मही बाइपास पे लगी सिर्वर पार्क कॉलनी में रहने वाले जांगावर परिवार की घर पर चोर नगदी चोड़ ले उड़े जेवरात की कीमत पांच लाक से अधिक आ की गई है महीं घटना के बाद अब लसूडिया पुलिस कैमरे के फूटेज देख चोरो की तलाश में चुट गई है तर्क गटना हो भी आपके आपर नव तारिक को मिया से आउट आफ इंडोर से रहे थे साम को साथ बज़े और कल आए साम को साथ बज़े तो यह ताला तूटा मिला और यह अंदर पूरी अल्मारिया उसमें पुरा सावान गोल्ड और पैसा गया हमाद जवरात में क्या गय इसे साहिव ग्ने के लुट ँदेहीं क्या मूआि पूरा कामाई के दर श्यांवर्वय प्यूंसरी गमार्व मर्म मर्टों कुट कुछी लना प्रीजी ज़साना उन्सरीयों का सीविले ऐना कृओं नहीं किसी ने कुछ भी नहीं रताया हमने जब ताला खोला यह में गेट तो बन था यह वाला अंदर वाला उख लाता अप्टा वा जावी कोई दूबलिकेट लाय थे वहा हाँ चावी थी उसमें लगी हुई जा लागडाउन में भी आप गया थे उसमें कुछ बन दूलाइ भी में आया था में तब चार महीने कुछ भी नहीं हुआ दिवाली पर भी हम जाते हैं अभी तीन साल से तही दे करी हैं आपका नाम बतला दो राहूल जगनवार कितनी साड़े लेगा हुई कितनी साड़े लेगा बयो रिपोर्ट वोइस अफ राइट्स